srirangam या श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर, ये मंदिर भगवान विष्णु को समर्पित है और दक्षिण भारत के सबसे बड़े मंदिरों में से एक है। ये मंदिर तमिलनाडु राज्य में तिरुचिरापल्ली जिले में srirangam नामक स्थान पर स्थित है। पौराणिक कथाओं के अनुसार वैदिक काल में गोदावरी नदी के तट पर gautam ऋषि का आश्रम था। उस समय अन्य क्षेत्रों में जल की काफ़ी कमी थी। एक दिन जल की तलाश में कुछ ऋषि gautam ऋषि के आश्रम जा पहुंचे। अपनी यथाशक्ति अनुसार gautam ऋषि ने उनका आदर सत्कार कर उन्हें भोजन कराया, परंतु ऋषियों को उनसे ईर्ष्या होने लगी। उर्वरा भूमि के लालच में ऋषियों ने मिलकर छल के द्वारा gautam ऋषि पर गोहत्या का आरोप लगा दिया तथा उनकी संपूर्ण भूमि हथिया ली। इसके बाद gautam ऋषि ने srirangam जाकर श्री रंगनाथ श्री हरि विष्णु की आराधना की और उनकी सेवा की। gautam ऋषि की सेवा से प्रसन्न होकर श्री रंगनाथ जी ने उन्हें दर्शन दिए और पूरा क्षेत्र उनके नाम कर दिया। और gautam ऋषि के आग्रह पर स्वयं bramha जी ने विश्व के सबसे बड़े इस भव्य मंदिर का निर्माण किया था। भगवान श्री राम के वनवास काल में इस मंदिर में देवताओं की भगवान राम के द्वारा पूजा की जाती थी और रावण पर श्री राम की विजय के बाद मंदिर और देवताओं को राजा vibhishan को सौंप दिया गया। भगवान श्री विष्णु vibhishan के सामने उपस्थित हुए और इसी स्थान पर रंगनाथ के रूप में रहने की इच्छा व्यक्त की। कहा जाता है कि तब से भगवान विष्णु श्री रंगनाथ स्वामी के रूप में यहाँ वास करते हैं और srirangam से लेकर श्री पद्मनाभ स्वामी मंदिर तिरुवनंतपुरम तक के क्षेत्र में व्याप्त है। धन्यवाद।